दिपावली पर जन्पत में लगने वाले पटाकों के बाजार की सुरक्षा व्योस्ता पूरी तरीके सेवनिशमन विभाग की देखरीक में की जा रही है ऐसे में जन्पत के विबनस्तानों पर लगने वाले बाजारों में किसी भी प्रकार की कोई अपरिय घटना ना हो और घटना से निपटने के लिए ततकाल अगनिशमन विभाग हरकत में आकर कम से कम नुकसान और किसी भी तरह की जान माल की हानी ना हो इसके लिए पटाका व्योसाईयों को लगातार जागरूप करने का कारे कर रहा है वहीं लगने वाले बाजारों में अगनिशमन यंतर सही तन्योप करनों को भी रखा गया है वह नहीं है कि देख लेंगे इनको जो पतंद है इस समद्ध में संबादा से बात करते हुए दिपावली पर्व है जो इसमें बहुत हरस्तों लास का पर्व है इसमें सभी घरों में डीपक जलाया जाते हैं और आतीस वाजी भी होती है पटाके शुड़ाया जाते हैं जिसको देखते हुए तमाम लाइसंस भी प्रसासन द्वारा टेंप्रेरी तीन दिन के लिए लाइसंस भी जिले में निर्गत किये गए हैं सहर में कुल बारा स्थानों पर अस्थाई लाइसंस निर्गत किये गए हैं जो अस्थान चिनित हैं जहां पर फायर सर्विस की गाड़ियां भी अस्थान पर लगाई गई हैं वहां पर और वहां पर ड्यूटी लगाई गई हैं जिससे कि वहां पर किसी प्रकारगर कोई अ सो लीटर पानी के ड्रम भरे रखेंगे बालू रखेंगे नवालिक बच्चों द्वारा अतिजवाजी का विक्रेकार नहीं किया जाएगा शमान हमारी दुकानों में हर एक समान फुल्यडि अनार पताके हैं राकेट कई समान उन्हेल कार के मतफ समान ऊट और फुल्यादिए पताके शकाना अनार है घए हऊं त्लद पिछले साल से अब तो रैट बढ़ा उब जहा क्योंकि उज्छाब से इस समय भी मांगा ही जादा है तो उस अपको देखते हुए करोना के हिसाब से जो भी है वो समय आने पे पता चलेगा दिपायली तो खाय दो दिन बात पता चलेगा क्या है क्या नहीं है कश्टमर कोई भीड तो अभी कम है फिलाल पहला दिन है धंतेरस का पहला दिन है साम से भीड होती है अब साम से उमीद है कि भीड होगी इस समय दूप है दूप के वज़ास भी कश्टमर कहां निकांगे